Hello friends, welcome to the channel Chalo learn karte Hai और मेरा नाम है Manisha. तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ कि हम बच्चों को कैसे Measurement of Length के बारे में बताएं, ठीक है, और कैसे worksheet के ज़रिए हम उन्हें आसानी से समझा सकते हैं Measurement of Length। ओके, तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले Measurement of Length में आता है मीटर, centimetre और kilometre. Okay, we denote metres by M, small m, and we denote centimeter by cm centimeter, और we denote kilometer by km। Okay, सबसे पहले मीटर के बारे में बता दूं, it is a standard unit of length. Length of a cloth, a wall are measured in metres. Okay, means ये लेंथ का स्टैंडर्ड यूनिट है जो कि जैसे क्लॉथ को, वॉल को हम लोग क्या मीटर में ही मेज़र करते हैं। अब आते हैं centimetre पर, तो it is a smaller unit of length. ठीक है, ये लेंथ का जो है वो एकदम स्मॉलर यूनिट है और इसको जैसे मेज़र किया जाता है किसी भी लेंथ, जैसे क्रेयॉन हो गया, लाइन सेगमेंट हो गया, इसको मेज़र करने के लिए centimetre ही हम लोग लिखते हैं। अब किलोमीटर के लिए it is a bigger unit of length, ये लेंथ का बड़ा यूनिट होता है और ये जैसे डिस्टेंस के लिए, जैसे टू प्लेस और या फिर सिटीज़ के डिस्टेंस के लिए मेज़र करने के लिए यूज़ होता है। Okay, it it is use to measure the distance between two places और सिटीज़। अब हमें इस तरह से worksheet तैयार करना है कि बच्चे आसानी से समझ जाए कि मीटर कहाँ यूज़ होगा, किलोमीटर कहाँ यूज़ होगा और कितने किलोमीटर बराबर कितने मीटर, ये सब चीज़ बच्चे आराम से समझ जाए। ओके, तो फिर चलिए देखते हैं worksheet बनाकर किस तरह दे सकते हैं बच्चों को। इसे इसमें मैंने कर दिया है name the standard unit of length. यहाँ पर length of your pencil box, ये सब हमें दे देना है कि इसे इसका जो लेंथ मेज़र करेंगे वो centimetre में या फिर मीटर में, ठीक है। बच्चों को ये सब दे देंगे, जैसे length of your pencil box, तो यहाँ पर हो जाएगा centimetre. लेंथ ऑफ पेंसिल, तो ये भी होगा centimetre. तो लेंथ ऑफ द ब्लैक बोर्ड में हो जाएगा मीटर, ओके, एम हो जाएगा, स्मॉल एम से डिनोट करेंगे इसे, और लेंथ ऑफ ए चौक में सी एम से। तो ये हम बच्चों को बनाने के लिए देंगे, ठीक है, इस तरह से। फिर अगला क्वेश्चन देखिए कैसे, जैसे ये मैंने बता दिया है, ये बच्चों को बताना होगा relation between units of length. तो वन kilometre is equal to one thousand metre, ठीक है, एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर और एक मीटर में कितने होते हैं centimetre, तो सौ centimetre. ये बच्चों को तो पूरी तरह से याद रखना है। देखिए अब क्या करना है, हमें इस तरह से स्केल, मतलब जैसे बच्चों का जो है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाए लेंथ के मामले में, कहाँ मीटर centimetre क्या होते हैं, centimetre मीटर। तो इसके लिए देखिए मैंने क्या किया, स्केल बना दिया है इस तरह से, वन टू थ्री फोर दे दिया और एक एरो खींच दिया है। तो एरो कहाँ तक जाता है, कितने centimetre तक जाता है, तो यहाँ मैंने सी एम लिख दिया, यहाँ मैंने डैश लिख दिया है, ठीक है। तो बच्चों को यहाँ पर क्या करना है, फील करना है। जैसे यहाँ टू है तो यहाँ पर फील क्या करना है बच्चों को, टू।
इसी तरह से मैंने एक ही स्केल बनाया, आप चाहें तो तीन चार स्केल बनाकर इसको लिख सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं बनाकर। ये हो गया। फिर हम कैसे बच्चों को और समझा सकते हैं, अब जैसे देखिए ये मैंने इसी तरह से लाइन खींच दी है, लाइन सेगमेंट कह लीजिए, ठीक है। और आप स्केल से खींच करके अच्छे से मेज़र करके ही खींचिएगा। और यहाँ पर बच्चों को वो मेज़र कर लेंगे स्केल से कि कितने centimetre है, फिर यहाँ उन्हें लिखना है, ठीक है। जैसे ये मान लिया टू centimetre है तो यहाँ पर टू centimetre बच्चे लिखेंगे, ये cm लिख देना है, यहाँ बच्चे लिखेंगे टू वन थ्री जो भी है, ठीक है। इस तरह से बच्चे भर लेंगे। फिर अब है convert five metre into centimetre, means इस तरह से क्वेश्चन आएंगे, पाँच मीटर को centimetre में चेंज करना है तो बच्चे कैसे चेंज करेंगे इसे, पहले तो समझाना होगा कि हाँ एक मीटर में सौ centimetre होता है, ये देखिए मैंने यहाँ लिख दिया है एक मीटर में सौ centimetre, तो फाइव मीटर में मल्टीप्लाई हो जाएगा फाइव इंटू हंड्रेड, ओके, तो ये हो जाएगा कितना, पाँच सौ centimetre. इसी तरह से आप centimetre में चेंज करने के लिए दे सकते हैं, ठीक है, ये हो गया। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन में जैसे कन्वर्ट है, कन्वर्ट करना है सिक्स मीटर फोर्टी centimetre को centimetre में, okay, convert six metre forty centimetre into centimetre, तो इसे हम कैसे करेंगे, ये क्या करना होगा, बच्चों को बताना होगा मीटर को centimetre में चेंज करने के लिए। तो मैंने पहले ही बताया है हंड्रेड से मल्टीप्लाई, तो मीटर में चेंज करने के लिए सिक्स इंटू हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है, प्लस फोर्टी centimetre, ठीक है, इसे ब्रैकेट में लिख दिया, यहाँ cm centimetre लिख दिया। तो अब क्या होगा, six hundred plus forty is equal to six hundred forty centimetre. ये हो गया इजी स्टेप। Centimetre को चेंज करना है इसलिए centimetre को ज्यों का त्यों छोड़ देना है, मीटर को चेंज करेंगे centimetre में, तो इसके लिए अब देखिए अब है convert four hundred twenty five centimetre into metre and centimetre. तो इसे बच्चों को कैसे बताएंगे कि इन्हें कैसे वो मीटर में और centimetre में चेंज करें, तो ये centimetre में दिया हुआ है, ठीक है, तो तो पहले क्या करेंगे, फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है, हंड्रेड है इसमें, हंड्रेड centimetre यानी मिल गया हमें, तो फोर इंटू हंड्रेड, ठीक है, प्लस ट्वेंटी फाइव। आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, फोर इंटू हंड्रेड करके ना करके पहले लिखेंगे four hundred, okay, four hundred centimetre plus twenty five, इस तरह से, ठीक है, यानी इसके बाद ये स्टेप है, फिर ये स्टेप है, ठीक है। तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी फाइव है तो four hundred centimetre plus twenty five, और फिर इसे तोड़ देंगे four into hundred centimetre plus twenty five. तो फोर इंटू सौ centimetre में कितना, एक मीटर होता है, तो वन हो गया, प्लस ट्वेंटी फाइव हो गया, तो फोर, ठीक है, यहाँ centimetre centimetre लिखते जाएंगे, तो हो गया फोर मीटर।
तो ये मैंने आपको डिटेल में इसी तरह समझा दिया है, लेकिन बच्चे कैसे लिखेंगे, बच्चे बस उन्हें क्या करना है इतना डिटेल में नहीं लिखना है, उन्हें 400, ठीक है, 400 centimetre plus 25 centimetre is equal to 4 metre plus 25 centimetre या 4 मीटर 25 centimetre. अब इसमें ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एड करने के लिए दे दिए जाते हैं, ठीक है, जैसे eight add 18 metre 26 centimetre and 21 metre 10 centimetre. तो इसमें क्या करना रहता है, मीटर मीटर को एक कॉलम में, cm centimetre centimetre को एक कॉलम में लिखना रहता है। जैसे ये रहा मीटर, ये रहा centimetre, तो ये 18 है, ये 26 है, तो 26 को centimetre में और 18 को मीटर के नीचे लिखा, ठीक है। फिर इसी तरह यहाँ मीटर में कौन सा 21 है और यहाँ है 10। अब इसे ही बच्चों को इस तरह से ऐड करने के लिए दे देना है, 6 3 9 3। अब उसी तरह इसमें आपको हो सकता है कैरी करने के लिए भी आ जाए, तो सेम कैरी करने का जो प्रोसेस सिंपल जो ऐड करने में किया जाता है वैसे ही करना है। इसे भी क्वेश्चन दिए जाएंगे, मीटर centimetre में इस तरह से लिखा रहेगा, तो इसमें जैसे जनरली। और हाँ एक चीज़ और, जैसे कुछ भी डिजिट तो जो दिया जाता है, अगर जैसे 2 centimetre दिया गया है तो यहाँ 2 केवल नहीं लिखना है, 2 के पहले 0 ज़रूर बैठाना है, पहले 0 बैठाना है, बाद में नहीं, क्योंकि बाद में तो 20 हो जाएगा। तो पहले 0 बच्चे ज़रूर बैठाएंगे अगर 1 डिजिट का दिया गया है centimetre या मीटर, ठीक है। तो ये हो गया thirty four centimetre, sorry thirty four metre five centimetre. मैं कैरी के बारे में बता रही थी, तो देखिए ये कैरी का ही आ गया, 4 2 6 हो गया, 6 5 11 1 कैरी हो गया, ये 2 हो गया, 1, ये 6, ठीक है, ये हो गया 62 मीटर 16 centimetre. अब देखिए इसमें सब्सट्रैक्ट भी करने के लिए आता है, जैसे 37 मीटर 82 centimetre फ्रॉम, यहाँ फ्रॉम है यानी कि इससे इसे घटाना है, ठीक है, इसे ऊपर लिखना है और इसे नीचे लिखना है। तो पहले कॉलम बना देंगे मीटर centimetre, तो ये हो गया 63 और ये हो गया 50 50, फिर ये हो गया 37, ये हो गया 82। अब 82 से तो 50 क्या है, कम है, तो फिर क्या करना होगा, एक हमें क्या करना होगा, बोरो करना होगा मीटर से, यानी कि 1 मीटर हमें लेना होगा, 1 मीटर लेना होगा, इसका मतलब 100 centimetre लेना होगा, है ना, क्योंकि 1 मीटर इक्वल टू कितना होता है, 100 centimetre होता है। तो 1 मीटर हम ले लेंगे, यानी कि 100 centimetre यहाँ चला जाएगा, इसका मतलब है 150 हो जाएगा, तो 150, और यहाँ का क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा 62।
ठीक है, इसे आप कट भी कर सकते हैं। अब इससे इसे घटाना होगा, यानी 25 मीटर 68 centimetre. अब देखिए, अब ये दूसरे तरह का सब्जेक्ट है, ये है फाइंड द डिफरेंस बिटवीन, मतलब इन दोनों के बीच हमें डिफरेंस पता करना है कितना है। तो इसमें तो क्या था कि फ्रॉम दिया हुआ था, यानी आपको ये ऊपर रखना ही रखना था, ठीक है। पर इसमें क्या है कि इसमें बोल रहा फाइंड द डिफरेंस बिटवीन, तो इसमें जो ज़्यादा होगा वो हम अपने हिसाब से ऊपर रख सकते हैं। इसमें ये चीज़ है। जैसे इसमें क्या होगा, हमें मीटर को देखना होगा कि वो ज़्यादा, वो किसमें ज़्यादा है, ठीक है। जैसे इसमें फोर मीटर, इसमें टेन मीटर है, तो ये हमें इससे देखना होगा, ठीक है। तो ये हम ऊपर रख लेंगे। तो लिख देते हैं पहले मीटर और सेंटीमीटर, ये रख दिया टेन ट्वेंटी। अब देखिए इसमें तो एटी टू आ गया, ये ज़्यादा है, पर मीटर हमारा ज़्यादा पहले वाला होना चाहिए, सो हम अच्छे तरह से इसको सॉल्व कर पाएंगे। तो फिर जैसे इसी तरह हम क्या करेंगे, एक मीटर उठाएंगे यानी कि सौ सेंटीमीटर उठाएंगे, क्योंकि यहाँ पर सेंटीमीटर है, तो ये हो जाएगा सौ प्लस ट्वेंटी यानी वन ट्वेंटी, ठीक है। और ये क्या हो जाएगा, एक मीटर तो हमने ले लिया यहाँ से, तो ये हो गया नाइन, समझ रहे, एक मीटर ले लिया यानी कि सौ सेंटीमीटर ले लिया, तो सेंटीमीटर में जाके ऐड हो गया और यहाँ नाइन हो गया, तो इसे कट कर देंगे। अब इससे इसे घटाना होगा, तो five metre thirty eight centimetre हो गया, ठीक है। अब देखिए, अब इसमें क्या करना है, six metre seventy centimetre and twenty metre, केवल यही दिया हुआ है ट्वेंटी मीटर, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो अलग-अलग तरह के रहते हैं, इसलिए मैंने इसके बाद सीधे ऐसा वाला जो क्वेश्चन है वो इंक्लूड कर दिया है, जिससे अच्छे से समझ में आ पाए। तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ सिक्सटी सिक्स मीटर है, यहाँ ट्वेंटी मीटर है, तो ये ज़्यादा है, मीटर सेंटीमीटर, तो यहाँ लिखेंगे इसको ट्वेंटी को, ट्वेंटी हो गया, यहाँ सेंटीमीटर में कुछ नहीं है तो जीरो जीरो हो जाएगा, यहाँ सिक्स, यहाँ सेवेंटी हो जाएगा। तो अगेन हम क्या करेंगे, फिर एक मीटर यानी कि सौ सेंटीमीटर लेंगे, इसका मतलब यहाँ हंड्रेड ले लेंगे, क्योंकि यहाँ तो कोई भी अंक नहीं है। तो फिर हम इसको घटा लेंगे, यहाँ थ्री हो गया, थर्टी हो गया, और ये हो गया नाइनटीन, ठीक है, ये भी कट कर लेंगे, तो थर्टीन मीटर थर्टी सेंटीमीटर। अब बच्चों का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए इसके लिए हम ट्रू फॉल्स भी दे सकते हैं। ट्रू फॉल्स, जैसे there are hundred centimetre in a metre, क्या हंड्रेड सेंटीमीटर में एक मीटर होता है? तो हाँ ट्रू होता है, तो यहाँ पर ट्रू हो जाएगा। फिर ninety centimetre is more than one metre, क्या नाइन्टी सेंटीमीटर वन मीटर से ज़्यादा होता है? तो नहीं, क्योंकि एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, तो नाइन्टी मीटर ज़्यादा कैसे हो सकता है? तो फॉल्स हो जाएगा।
इसी तरह से आप अपने मन से भी कई तरह के क्वेश्चन जो है वो आप बुक में से चाहे जो आप पढ़ा रहे हैं उसमें से आप दे सकते हो, जिससे उनका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। फिर kilometre is the standard unit of length, no नहीं होता है, क्योंकि मीटर होता है स्टैंडर्ड यूनिट ऑफ लेंथ, ये मैंने पहले ही बताया है, तो ये हो गया फॉल्स। अब उसी तरह ये है centimetre is a bigger unit of length, तो centimetre क्या बिगर यूनिट ऑफ लेंथ होता है? नहीं, किलोमीटर होता है, ठीक है, फॉल्स हो गया ये, यानी कि फॉल्स हो गया ये। फिर length between two stations would be measured in kilometres, तो हाँ किलो मैंने पहले ही बताया था कि टू प्लेस या फिर टू सिटीज़ के डिस्टेंस को मेज़र करने में किलोमीटर का यूज़ होता है, आ, किलोमीटर का ही यूज़ किया जाता है। तो फिर यहाँ पर स्टेशंस है, सही है, ठीक है, स्टेशंस के बीच की दूरी को मेज़र करने के लिए किलोमीटर का ही यूज़ होता है, तो ये हो जाएगा ट्रू।
तो उम्मीद है फ्रेंड्स आपको मेरा video pasand आया होगा। पसंद आया होगा तो प्लीज़ आप इसे SUBSCRIBE ज़रूर करिएगा, जिन्होंने SUBSCRIBE नहीं किया है LIKE और SHARE भी ज़रूर कर दीजिएगा। और SUBSCRIBE का बटन दबाने के बाद बेल बटन भी प्रेस कर दीजिएगा। और जिन्होंने बेल बटन नहीं प्रेस किया है उनसे भी रिक्वेस्ट है कि वो बेल बटन प्रेस कर ले और ऑल नोटिफिकेशन पर ही सेटिंग करें। ओके ओके फिर thank you, thanks for watching.